देखिए, एक मैसेज आया है यहाँ पे, इन्होंने पूछा है कि सर आप ये जो अपनी वेबसाइट पे अलग-अलग आर्टिकल्स अपलोड करते हो और उसके बाद जो आप डिस्कस करते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने दिव्यांगजन्स के बारे में डिस्कस किया, रेगमा नागास के बारे में डिस्कस किया, तो इनके नोट्स को किस हिसाब से बनाया जाए, नोटबुक पे किस हिसाब से कौन-कौन से पॉइंट्स को डिस्कस किया जाए। देखिए, अब वेबसाइट पे मैं आर्टिकल्स अपलोड कर रहा हूँ, कोशिश करूंगा कि जब मैं उन आर्टिकल्स को वीडियोस में डिस्कस करूँ तो मैं आपको नोट बनाने का भी तरीका बताऊं। बट चलिए, इन्होंने दिव्यांगजन और रेगमा नागास की बात की है, इन दो वीडियोस को मैंने बनाया, तो दिव्यांगजन वाला जो आर्टिकल उस पर एक बार वापस आते हैं। सबसे पहले तो आपको जनरल स्टडीज पेपर टू के रिस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता है। वेलफेयर स्कीम्स में, गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन में आपको काम आएगा। तो जो भी आपके ऑप्शनल के लिए आपने, ऑप्शनल कह रहा हूँ सॉरी, जो भी आपने मेंस के लिए GS paper one, GS paper two, GS paper three और जीएस पेपर फोर के रजिस्टर बनाएंगे। सबसे पहले जीएस पेपर टू का रजिस्टर उठाइए। आप जीएस पेपर टू के रजिस्टर में फिजिकली डिसेबल्ड, ये हो गया दिव्यांगजन। सबसे पहले इंफॉर्मेशन जो आप अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं कि सेंसस 2011 के हिसाब से हमारे देश में 2.68 करोड़ दिव्यांगजन हैं, जो कि पूरी देश की आबादी का 2.21% है। ये एक इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक है, हाँ आपको पता होना चाहिए। हमारे देश में दिव्यांगजन के काम के लिए ministry of social justice and empowerment के अंदर department of empowerment of persons with disability है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर मिनिस्टर का क्या नाम है इसको जानने की जरूरत नहीं। आर्टिकल 41 डीपीएसपी में दिव्यांगजन के बारे में दे रखा है। अब पूरे नोट में पूरा का पूरा आर्टिकल 41 मत नोट कर लेना, सिर्फ article 41 DPSP relates with you know physically disabled. वैसे तो article 41 unemployment, old age, sickness, disablement सबसे डील करता है, बट दिव्यांगजन के अंदर अगर कोई सवाल आता है तो आपको आर्टिकल 41 डीपीएसपी कोट करना है, आपको याद रखना चाहिए। फिर हमारे संविधान के सातवें शेड्यूल में जो स्टेट लिस्ट है उसमें relief of the disabled and unemployable, ये स्टेट लिस्ट के अंदर आता है, ये आपको पता होना चाहिए। ये कुछ पॉइंट्स है। फिर कुछ सर्टेन पॉइंट्स आरपीडब्ल्यूडी एक्ट के पता होने चाहिए। तो अब आप कहोगे कि सर सब कुछ तो पता होना चाहिए, तो आप आरपीडब्ल्यूडी एक्ट लिखो और उसके सामने एक एरो बना के लिख दो कि गवर्नमेंट जॉब्स में 3 से 4% और हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में 3 से 5%, मतलब ये आरपीडब्ल्यूडी एक्ट ने बढ़ा दिया। फिर ये बोला कि 6 से 18 साल के अंदर जिसको भी बेंचमार्क डिसेबिलिटी है उसको राइट टू फ्री एजुकेशन है, केवल इतना लिखा, आगे बढ़े आप। 21 डिसेबिलिटीज जो दे रखी हैं आरपीडब्ल्यूडी एक्ट के अंदर, इसको लिखने की जरूरत नहीं, भाई किस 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 डिसेबिलिटी तो याद करते फिरोगे नहीं। फिर एक कन्वेंशन है, international convention, United Nations convention on rights of persons with disability, बस इस कन्वेंशन का नाम लिख लो। तो अगर आपसे डिसेबल्ड के रिस्पेक्ट में पूछ लिया जाए कि भाई क्या क्या इनिशिएटिव्स ली गए हैं ग्लोबली, तो आप इस कन्वेंशन को चेप देना। उसके बाद अगर आप बात करो तो ये जो मैंने आपको प्रोग्राम बताए हैं, special e content, PM e Vidya, अब इनको आपको नोट्स कैसे बनाना है, पीएम ई विद्या प्रोग्राम, ठीक है, और community based inclusive development programme. अब यहां पे आपकी मेमोराइजिंग स्किल्स काम आएगी। अब जैसे for example community based inclusive development programme में दिव्यांग मित्र लाए जाएंगे, उन दिव्यांग मित्रों को इंग्लिश, हिंदी और 7 रीजनल लैंग्वेजेस में ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी कि वो दिव्यांगजन की मदद कर सके।
अब इस सीबीआईडी के अंदर आप कितना नोट बना सकते हो, सीबीआईडी लिखा, ठीक है ना भाई, और इसमें ये लिखा कि दिव्यांग मित्र बनाए जाएंगे, एक छह महीने का प्रोग्राम है सीबीआईडी, इन दिव्यांग मित्र को ट्रेनिंग दी जाएगी कि वो फिजिकली डिसेबल्ड लोगों की मदद कर सके। अब इसको आपको कैसे लिखना है, CBID programme for six months, बस इतना। नीचे Divyang Mitra will be trained to provide help to physically disabled people, इतना बढ़ो, लिखो और आगे बढ़ो। क्योंकि इसके साथ साथ जो एलेबोरेट करके लिखोगे आप एग्जाम में, वो आपको अपने शब्दों में लिखना है। मैं आपको बता दूं, फिजिकली डिसेबल्ड के ऊपर नाना प्रकार की स्कीम्स है, केवल केंद्र सरकार नहीं राज्य की सरकारों की बहुत स्कीम है। कम से कम नहीं तो 20 से 25 स्कीम मैं आपको इस आर्टिकल में बता सकता था, मैंने केवल तीन बताई। उसका रीजन ये है कि अब कितना आपको बताएं, कंटेंट बताने पर आ जाऊंगा तो सौ पन्ने भर जाएंगे, कंटेंट नहीं खत्म होगा। लेकिन मैंने आपको कुछ लेटेस्ट चीजें बताई, जैसे सीबीआईडी बता दिया, पीएम ई विद्या प्रोग्राम बता दिया, एक एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन था वो बहुत ज्यादा न्यूज में था, ये बता दिया। तो एक एक लाइन में इनके बारे में लिख लीजिए, सिर्फ एक एक लाइन में। अभी एक एक लाइन में आप कैसे लिखोगे वो आपको पता होना चाहिए। India UN convention on persons with on rights of persons with disability ये साइन कर चुका है, ये एक लाइन में लिख लीजिए। उसके अलावा ये 21 डिसेबिलिटी कौन सी, ये लिखने की जरूरत नहीं। आरपीडब्ल्यूडी एक्ट के बारे में आपको थोड़ा बहुत मालूम होना चाहिए। हालांकि आरपीडब्ल्यूडी जब एक्ट आया था तब ज्यादा इंपॉर्टेंट था, डिसेबिलिटी से रिलेटेड एक्ट से सीधा सीधा सवाल पूछ दिया जाए इस बात के चांसेस बहुत कम है। बट कुछ चीजें जैसे 6 से 18 साल के अंदर जिसको बेंचमार्क डिसेबिलिटी है उसको भाई राइट टू फ्री एजुकेशन है, जो रिजर्वेशन कोटा बढ़ाया गया है, इसको एक लाइन में लिख लीजिए। आर्टिकल 41 और उसके साथ साथ ये सातवां शेड्यूल, इसको लिखने में एक लाइन जाएगी और बात खत्म हो गई। सेंसस का आपने यहाँ पे स्टैटिस्टिक लिख लिया। तो ये पूरे के पूरे जो नोट्स हैं वो एक पन्ने से कम में आ जाएंगे। दिव्यांगजन के रिस्पेक्ट में इतनी इंफॉर्मेशन आपके पास आ गई। बाद में कभी अगर दिव्यांगजन से रिलेटेड आपको लगता है कि कुछ और इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लग रही है तो आप इस पन्ने के नीचे थोड़ी जगह छोड़ दो, वहां पे बाद में उस बची हुई जगह में वो चीज कोट कर लेना, या फिर अपने जीएस पेपर टू के रजिस्टर में कहीं भी कोट कर लेना, वो आपके बाद में रिवीजन के समय पे सामने आ ही जाएगा, आप उसको याद कर ही लोगे। तो ये कुछ एक टिप है नोट बनाने की। मैं कोशिश करूंगा कि जैसे जैसे मैं और वीडियोस बनाऊं अपने आर्टिकल्स के बेसिस पे, उस पे नोट बनाने का तरीका साथ में बताता चलूं। Thank you for watching, have a great day. Video को लाइक नहीं किया तो लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया तो।